हेलो फ्रेंड्स, अभी अक्टूबर महीना लग गया है और विंटर थोड़ा सा ठंड भी आ रही है तो ऐसे वक्त में हमें क्या क्या पौधे लगाना चाहिए? ये देखिए, एक कॉस्मोस है, इसमें विंटर में फ्लावर्स आते हैं। अभी देखिए कितने सुंदर फ्लावर्स आए हैं इसमें और कलियाँ भी बहुत सारी आ रही हैं। और ये जो विंटर वाला ही प्लांट है कलांचू, इसमें तो बहुत सारे रेड्स फ्लावर्स गुच्छों में आते हैं और काफ़ी एक एक महीना तो वो फूल रहते हैं खिलते, खिले हुए। तो आप ये भी लगा सकते हैं, कॉस्मोस लगा सकते हैं। ये देखिए कितने सारे इसमें कलियाँ खिल रही हैं। और एक हम हैंगिंग में भी लगा सकते हैं। और इसमें देखिए ये सेवंती गुलदाउदी, इसको भी विंटर में बहुत सारे फ्लावर्स आते हैं, विंटर के प्लांट है। और ये जो अपने नाइन ओ क्लॉक के हैंगिंग में बहुत बढ़िया फूल आते हैं। इसमें अलग अलग वेराइटीज़ है, कलर है, बहुत बढ़िया फ्लावर्स आते हैं। hanging basket के लिए बेस्ट टर्टल वाइन, ये तो इतना बड़ा बढ़िया लगता है हर सीज़न में। और एक अपना रियो, रियो तो hanging basket या ऐसे ही बहुत बढ़िया दिखता है और इसमें इसकी ग्रोथ बहुत ज़्यादा होती है और थोड़े से केयर में ये बहुत बढ़िया पौधा बनता है। और ये देखिए इसमें मुझे नाम पता नहीं है, लेकिन इसको लास्ट ईयर मैंने एक लगाया था और इसके सीड्स गिरे हैं। इसको पर्पल कलर के फ्लावर्स आते हैं विंटर में, बहुत बुशी होता है प्लांट और इसके पत्ते भी कितनी खूबसूरती है। देखिए कितने बढ़िया उसके लीव्स है, देखिए बहुत ही बढ़िया उसको पर्पल कलर के फ्लावर्स आते हैं। जैसे ही और फ्लावर्स आएंगे मैं इसका स्पेशल एक वीडियो बनाऊंगी। और यहाँ भी देखिए ये कुछ प्लांट लगा, इसको भी अपने आप ही निकला है, इसको भी फ्लावर्स आते हैं। ये देखिए गुलदाउदी तो मेरे मैं बहुत सारे कटिंग्स लगाई हूँ, बहुत ही बढ़िया है। और ये जो कोलियस, इसमें बहुत टाइप के ना प्लांट रहते हैं, तो ये भी विंटर के लिए बहुत बढ़िया है। ये जो रजनीगंधा है, इसको भी फ्लावर्स आते हैं, लेकिन बहुत सुंदर दिखता है, आप ये भी लगा सकते हैं। और ये किए हैं, इसमें पत्तों में भी बहुत ही सुंदरता है, इसमें भी बहुत सारे कलर्स आते हैं, ये भी आप लगा सकते हैं विंटर में। काफ़ी ऐसे पेड़ हैं कि हम लोग, जैसे ये अभी सदाफुली है, ये एक हाइब्रिड वाली है, इसको भी बहुत बढ़िया फ्लावर्स आते हैं। देखिए और एक मैंने कंदा डाला है, ये विंटर का ही है, ये वाला मैं एग्जीबिशन से लाई ट्वेंटी रुपीज़ का, इसको विंटर्स में ही फ्लावर्स आते हैं बोलते। अभी देखिए जस्ट कुछ दिन हुआ है, तो जैसे ही मुझे इसका कुछ ऊपर से कुछ पेड़ दिखा तो मैं इसका भी वीडियो बनाऊंगी, बहुत बढ़िया रहता है। और पुदीना तो है ही, अपने हैंगिंग में लगाओ, बास्केट ग्रो बैग में लगाओ, बहुत ही बढ़िया उसका रिजल्ट आता है। और ये देखिए ये विंटर फ्लावर्स, इसको भी बहुत बढ़िया फ्लावर्स आते हैं, अभी मैंने लगाए हैं कुछ दिन पहले। ये देखिए ये मैं एग्जीबिशन से लाई हूँ, पांच अलग अलग टाइप के, बहुत बढ़िया है।
बाकी आप नाइन ओ क्लाक ये सब तो लगा ही सकते हैं। इसकी तो सुंदरता तो बहुत ही ज़्यादा है। एक से एक है फ्लावर्स आते हैं, जहाँ धूप रहेगी ये फ्लावर्स हमेशा खिलेंगे। देखिए बहुत बढ़िया फ्लावर्स है, आप ये भी हैंगिंग के लिए कर सकते हैं। मेरा वीडियो अच्छा लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिए।